पर जाट हिंदू है पहले, हम जाट बाद में। और भाई देश के लिए कट मर जागे, देश के लिए मर जागे, कोई दिक्कत नहीं, क्या हो गया। हाँ
भैया मैं कह रहा हूँ कि ये पाकिस्तान थोड़ा ये हिंदुस्तान है, यहाँ जय श्री राम के नारे नहीं लगेंगे और कहाँ नारे लगेंगे? यहाँ नारे लगेंगे। हिंदुस्तान में रहा, हिंदुस्तान में रहना होगा तो जय श्री राम कहना होगा।
इसी नारे के
राम का नहीं वो किसी काम का नहीं। जय जय श्री राम।
बढ़िया पैगाम उन्होंने दिया है ना, अगर वहाँ पे योगी जी मुख्यमंत्री होते तो उसका उससे भी ज़्यादा बढ़िया और लंबा चौड़ा उन्हें पैगाम दिया जाता विद रिटर्न। रिटर्न गिफ्ट भी तो देना होता है ना एक, तो उन्हें रिटर्न गिफ्ट के तौर पे और भी अच्छा सा बढ़िया खूबसूरत पैगाम हम लोग उन्हें देते फिर अगर वहाँ पे योगी जी मुख्यमंत्री होते।
उनके पास ये शब्द है कि जो हमको नहीं मानता वो काफिर है, उसको इस दुनिया में रहने का अधिकार नहीं है। ठीक है, जिहादी मानसिकता है और वो जिहादी मानसिकता पनपती है जहां हम स्वार्थ में चले जाते हैं, संविधान को छोटा मानने लगते हैं और अपनी कुरान को ऊपर मानने लगते हैं। यदि किसी से कहा जाए कि कुरान का चयन करोगे कि संविधान का, तो वहीं पर पता लग जाएगा कि भारत का वासी है या कोई और है।
हिंदुस्तान हिंदू राष्ट्र तो बनेगा, विश्व गुरु था और विश्व गुरु तभी बन सकता है जब हिंदू एक होगा। जब तक हिंदू अलग अलग रहेगा ये विश्व गुरु भी नहीं बन सकता। गुरुकुल नष्ट करे कौन उन्होंने, क्यों करे? विश्व गुरु था, गुरुकुल थे सत्रह लाख भारत के अंदर, अब कितने हैं? कुल चार हजार।
इस समय मैं मौजूद हूँ बड़ौत Baghpat में। यहाँ आप नाम सुनकर ही आपको पता लग गया हो कि कहीं ना कहीं जाटों की संख्या यहाँ ज़्यादा है। आइए लोगों, जो लोग हमारे साथ मौजूद हैं इनसे बातचीत कर लेते हैं, वो क्या सोचते हैं उस हिंसा के बारे में। वो हिंसा जो शांत हुई लेकिन जातिवाद की हिंसा बढ़ाना शुरू हो चुकी है। क्या नाम हो गया सर आपका?
डॉक्टर यशपाल शास्त्री।
जी यशपाल जी, आपको क्या लगता है जो एक Mewat में जो हिंसा होती है उसके बाद अब शुरू हो जाता है कि जाट हिंदू नहीं है, ब्राह्मण हिंदू नहीं है, मतलब ऐसा नैरेटिव एक बनाया जा रहा है।
यदि कोई अपने आप को जो मानता है वो उसका विषय है। अगर वो कहता है मैं जाट नहीं, हिंदू नहीं हूँ तो उसका विषय मत माने। परंतु ये सनातन संस्कृति जो है उसमें अपने आप को देखना पड़ेगा कि उसे स्वयं आकलन करना पड़ेगा वो है कि नहीं जाट। जाट है कि नहीं, पहले तो उसी पर संदेह किया जाना चाहिए वो है भी कि नहीं। जाट हो या अन्य जो भी आप कह रहे हैं, बचपन में आपने कविता सु, कहानी सुनी होगी, वो जो पिता के पास गए, चार पुत्र लकड़ी का बंडल लेकर आए, एक एक को तोड़ दिया और जब इकट्ठे हो तो टूटे नहीं है। तो ये शिक्षा हमें बचपन से दी जाती रही है, सभी वर्गों को दी जाती रही है। तो हम जब तक संगठित नहीं रहेंगे तब तक कोई ना कोई, चाहे मुगल आक्रांता हो चाहे अंग्रेज हो, ऐसे ही प्रताड़ित होते रहेंगे। और जहाँ जहाँ हम संगठित रहेंगे वहाँ पर हमारी हस्ती बनी रहेगी आगे भी।
अच्छा, Mewat की हिंसा को किस तरीके से देखते हैं? शोभा यात्रा निकालने लोग जाते हैं, विश्व हिंदू परिषद के लोग जाते हैं, हिंदू जाते हैं, उस पर पत्थरबाजी हो जाती है, गोलियां चलने लगती है, तो क्या प्लानिंग पहले से ही तैयारी थी मतलब उनकी?
देखिए, धार्मिक यात्रा संवैधानिक अधिकार है और उस पर हर व्यक्ति को अपनी धार्मिक कोई भी धर्म जिसका है उसको मानने का, प्रचार करने का पूर्ण स्वतंत्र अधिकार है उसको। तो अनुच्छेद का धारा 25 में ये उल्लेख है, तो उसी के अनुसार यदि कोई इसको बाधित करता है, संविधान को तोड़ता है, बात आती है संकीर्ण मानसिकता की, बाधा पहुंचाने वाले और कोई नहीं, जिहादी मानसिकता है। तो ऐसे ही यदि हम राष्ट्रवाद को ऊपर रखेंगे, मुझसे कहें कि संविधान बड़ा है तो मैं संविधान को ही सर्वोपरि मानता हूँ, राष्ट्र धर्म सर्वोपरि है, उसके बाद हम व्यक्तिगत रूप से हैं।
सर, आपने एक वीडियो देखी होगी जिसमें एक व्यक्ति कहता है कि हिंदू जो है वो तो काफिर है, लेकिन हम जाट हैं।
हम जाट हैं और कट्टर हिंदू हैं। जाट जो है कट्टर हिंदू हैं।
जी।
और ये कह रहा है कि भाई हम जाट नहीं है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है ना। हम हिंदू हैं तो हिंदू हैं और सारे जो भी हिंदू भाई हमारे साथ हैं।
अच्छा, आपको क्या लगता है वो जो हिंसा हुई उसका आरोप एक तरह से कहा जा रहा है कि बजरंग दल ने वहां तलवारें लहराई इसलिए वो हिंसा भड़क उठी, क्या कहेंगे उस पर?
एक मिनट, हाँ। जाट आपने अभी कहा कि जाट, वो कोई जाट कह रहा है कि बजरंग दल विश्व हिंदू परिषद वाले काफिर हैं। काफिर हमारे यहाँ शब्द ही नहीं है, ना जाट के पास है ना किसी भी उसके पास नहीं है। काफिर शब्द एक muslim पंथियों के पास है। धर्म तो क्या कहेंगे, धर्म तो सनातन धर्म है सर्व सबसे पहले। उनके पास ये शब्द है कि जो हमको नहीं मानता वो काफिर है, उसको इस दुनिया में रहने का अधिकार नहीं है, ठीक है। तो ऐसा यदि कोई जाट कहता है कि भाई वे लोग काफिर हैं तो तुम कहाँ से हो, तुम भी तो अपनी व्याख्या कर दो, उस जाट से पूछिए प्रश्न, क्या आप दूसरे को काफिर बता रहे तो आप काफिर बताने वाले होते कौन हैं? कौन बताते हैं काफिर? ये muslim कहते हैं ना काफिर। काफिर शब्द की उत्पत्ति कहाँ से है? उनके वहाँ से है। तो वो जाट बंधु जो भी है उससे पूछा जाना चाहिए कि जो है काफिर शब्द ये बजरंग दल वाले, विश्व हिंदू परिषद वाले हैं, तो आप कहाँ हो, उनसे भी तो ये सवाल किया जाना चाहिए।
जी, आपको क्या लगता है भैया, वो कह रहे हैं कि अगर किसी ने muslim भाइयों को हाथ लगाया तो बक्कल ताड़ देंगे?
ऐसा कुछ।
ऐसा है, वो जो भी लोग कह रहे हैं वो अपनी राजनीति चमकाने के लिए मात्र कह रहे हैं। उनके मन में भी कहीं ना कहीं मुस्लिमों के प्रति द्वेष भावना है, लेकिन उन्हें अपनी राजनीति चमकानी है। वो हमला आप देखेंगे स्वनियोजित था, जिस तरह से वहाँ पत्थर आ रहे थे, वहाँ केवल बजरंग दल के कार्यकर्ता उपस्थित नहीं थे यात्रा में, बहनें, माताएं, पूरा हिंदू समाज वहाँ पर उपस्थित था। तो वो ना कि बजरंग दल की यात्रा थी, पूरे हिंदू समाज की यात्रा थी जो सालों से निकलती हुई आ रही है। तो आप उसे देखेंगे, इनका तो काम रहा है। अ, वो भाई का क्या नाम था वो, Mewat का जो था वो Monu Manesar, उसका Monu Manesar का एक बहाना है, इन्हें तो दंगा करना है, पत्थरबाजी करनी है, हिंदुओं में कैसे फूट पड़े, इनका ये काम है। जो ये लोग हैं, ऐसा कुछ नहीं है। जाट एक है, बामन एक है, बनिया एक है, ठाकुर एक है, हिंदू एकजुट है। जो ये हमला हुआ है वो स्वयं नियोजित था, जिस तरह से वहाँ पत्थर इकट्ठे किए गए, पूरी भगवा जो अपनी रैली थी विश्व हिंदू परिषद की, वो पूरे समाज की रैली थी, प्रायोजित विश्व हिंदू परिषद के द्वारा हुई, लेकिन पूरा समाज उनसे हिंदू समाज था, उसमें जाट भी थे, ब्राह्मण भी थे, ठाकुर भी थे, सारी बिरादरियाँ उस बिरादरियाँ उसमें शामिल हुई। तो वो कैसे विश्व हिंदू परिषद की यात्रा हो गई या इसकी यात्रा हो गई?
कह रहे हिंसा जो कराई है वो बजरंग दल वालों ने ही कराई, वो तलवारें लेकर आए जय श्री राम का या नारेबाजी कर रहे थे।
जय।
मुजफ्फरनगर में सचिन और गौरव की हत्या हुई, वो कौन सी यात्रा थी? वे जाट नहीं थे क्या? मुजफ्फरनगर में जो दंग, वो कौन सी धार्मिक यात्रा, हिंदुओं की यात्रा थी जिस पर उनका हत्या की गई सचिन और गौरव की? तब कहाँ थे वो बताने वाले कि जाट हम जाट अलग हैं? तब उनके लिए कौन उठ खड़ा हुआ था, उनसे पूछिए। जी जी
उनसे पूछना पड़ेगा मतलब।
बिल्कुल, आप जाइए पूछे, सचिन सौरभ पर की हत्या करने वाले वे काफिर थे या हम काफिर थे जो उनको जो उनकी हत्या की गई?
वो कह रहे भाईचारा बिगाड़ते हैं विश्व हिंदू परिषद वाले, muslim और जाट का जो भाईचारा है वो बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं।
भाईचारा एक हाथ से होता है क्या? भाईचारा कहाँ से चलता है? आप ही बताइए, एक हाथ से ताली बजाएंगे क्या? बजती नहीं है। भाईचारा चलाने के लिए सबसे पहले है अपने आप को सहिष्णु करना। जब तक हम संविधान को नहीं मानेंगे तब तक हम सहिष्णु नहीं हो सकते। ईश्वर की सृष्टि है। मैं परसों भी कह रहा था, वेद का संदेश है। ऋषि दयानंद ने कहा वेदों की ओर लौटो, पुमान पुमानसम परिपातु विश्वता, मनुष्य मनुष्य मात्र की रक्षा करे। ये ईश्वर का ईश्वरीय धर्म है। मनुष्य मानव सृष्टि ईश्वरीय सृष्टि है। तो मानव को मानव धर्म मानने वाले तो बहुत सारे हो गए, परंतु ईश्वरीय धर्म मानने वाले कहाँ चले गए?
आपको क्या लगता है जो हिंदुओं को बांटने की कोशिश की जा रही है कि जाट अलग है, गुजर अलग है और जाट जो है वो जाट ही है, हिंदू नहीं है, क्या लगता है?
भाई हम भी जाट है और जाट तो पहले हम हिंदू है। हमारे पूर्वज भी देश के लिए लड़े, राष्ट्र सर्वोपरि है। हम जिब चाहोगे जिब देश के लिए लड़ेंगे और दोबारा यात्रा होगी, दोबारा भी हम जाएंगे। और इनसे ज़्यादा जाट तो हरिद्वार में कावड़ यात्रा में चले जा, ये कहा के जाट रह गए बताओ। पर पूरा महादेव मंदिर में इतने लाख जाट कावड़ चढ़ावे है, उन पे क्यों ना करते? योगी है काल तार लगा, पता नहीं वहाँ योगी नहीं है ना, योगी को प्रधानमंत्री बनाने दो टेंस।
वो कह रहे हैं कि बक्कल तार देंगे जो हिंदू जाट और muslim का भाईचारा बिगाड़ने की कोशिश की तो।
अरे भाई सुबह का बुल्ला हो, अगर सांझ को भी अपने घर आ जाओ सब बुल्ला नहीं कहते, वो भटक रहे, कोई बात नहीं, आ जाएगा टाइम पे आ जाएगा अपने घरों, टेंशन ना लो। पर जाट हिंदू है पहले, हम जाट बाद में। और भाई देश के लिए कट मर जागे, देश के लिए मर जागे, कोई दिक्कत नहीं, क्या हो गया। हाँ भाईचारा तो हमारा है, हिंदू तो है, हिंदू भाईचारा ही तो है हमारा।
भाई मुसलमानों से जो भाईचारा है,
अरे मुसलमान तो अगर वे भाईचारा होते वे हमारे पत्थर बरसाते, वे तो फूल घेरते पैरों में। और जो योगी वहाँ का मुख्यमंत्री होता वे अपना घर छोड़ के भाग जाते भाई, वे ना कहीं के भी।
अच्छा फूल नहीं बरसाए उन्होंने, वो तो स्वागत कर रहे थे,
अरे कहीं भी ना, अरे वे तो उनकी तो पहले तो तैयारी थी भाई, नहीं तो बेकार है वे, कुछ नहीं होता उन पे।
तैयारी पहले से थी।
इब वे ढाई सौ घर टूटन लग रहे, चला जाओ ना कोई सा काल तार लगे फौजी पड़े वहाँ बता देंगे उन्हें घेर के, कोई दिक्कत नहीं।
वो तो कह रहे हैं हम आगे आएंगे, अगर मेवाती मुस्लिमों को कुछ कहा किसी ने आके तो।
घर पे बुलडोजर चल रही है, आपको भी दिख रही होगी, क्यों नहीं जा रहे? पता खाल तार लगे, पुलिस वाले तो छोड़ दे, फौजी ना छोड़ दे भाई, वे तो बूंदा बजावे भाई नहीं है, बजागा उनके, छोड़ा नहीं जा, हम्म, छोड़ा नहीं जा
बजेगा, छोड़ा नहीं जा। हाँ। मतलब क्या लगता है जब हम Mewat में रिपोर्टिंग कर रहे थे तो वहाँ के लोग कह रहे थे कि योगी जी को बना दो, मेवातियों का इलाज हो जाएगा।
भाई। योगी जी को तो प्रधानमंत्री बनवा दो, मैं दोनों कह रहा।
हाँ।
और फिर देखो तुम
मतलब Baghpat के लोग चाहते हैं कि योगी जी एक बार प्रधानमंत्री बने तब मेवातियों का इलाज हो।
Baghpat के नहीं पूरा देश चाहे योगी प्रधानमंत्री बने, इनकी खाल खड़ी कर देंगे ऐसी घटना। अब आप ही बताओ, वहाँ हिंदू थे, आप ना कोई बजरंग दल लेके जा रहा था, ना कोई विश्व हिंदू परिषद जा, सब हिंदू थे, माताएं बहना बहनें भी थी। तो उन्होंने इतना मतलब गलत काम करा, पत्थर बरसाई, गोली बरसाई। हमारे एक Baghpat के प...
कह रहे नारे भी तो लगा रहे थे,
तो नारे तो हम लगाओगे जय श्री राम,
नारे लगाएंगे।
नारे तो हम लगाओगे, खुल के लगाओगे जय श्री राम।
कह रहे उन नारों से भड़क गए वो, इसलिए हिंसा हो गई।
उनकी मुहर्रम की यात्रा लिखड़ा है, हम तो उन्हें कुछ नहीं कहते।
उन्हें एक चीज बता
और भाई नारे तो इब भी लगेंगे और उन्हें इब भी कर लेंगे वे तैयारी, इब का हम आपको तै-, अपनी तैयारी आपको करके चला गए। हाँ, इब का दुगने लगेंगे, इब का तो मजा आ जाएगा।
नारे के भी लगेंगे, मजा आ जाएगा, नारे फिर से लगेंगे।
हाँ,
मतलब
नारे लगेंगे, लगते आए हैं और लगते रहेंगे। और उन, उनकी जानकारी के लिए एक बात और हम बता दें, वो तो सनातन धर्म में वसुधैव कुटुंबकम की नीति है कि the whole world is our family. लेकिन जिस दिन हमें उनके नारों से प्रॉब्लम होनी शुरू हो गई ना, उस दिन उन्हें टाइम नहीं मिलेगा।
2013 में सरकार किसकी थी? हमारे दो भाई शहीद हुए, गौरव और सचिन। तब ये कहा थे जो जाट आज भाईचारा निभा रहे, वो भी तो जाट ही थे या वो जाट नहीं थे दो भाई? आप ही बताओ, सोचो इस बात को, सोचने का विषय है नहीं है। वे भी हमारे भाई थे और उ-, उस टाइम भी बांटने की कोशिश करी गई थी। और के बारह की हुआ था, UP में क्यों नहीं करते ये? UP में करके दिखाओ, इतने करोड़ या-, कावड़ यात्रा पूरा महादेव पे जल अभिषेक करे, यहाँ करके दिखाओ ना है कुछ, यहाँ क्यों नहीं करते? पता योगी आदित्यनाथ है, खाल तार लगा।
क्या कह रहे थे अब नारे?
भैया मैं कह रहा हूँ कि ये पाकिस्तान थोड़ा ये हिंदुस्तान है, यहाँ जय श्री राम के नारे नहीं लगेंगे और कहाँ नारे लगेंगे? यहाँ नारे लगेंगे। हिंदुस्तान में रा-, हिंदुस्तान में रहना होगा तो जय श्री राम कहना होगा।
अरे इसी नारे की
जो राम का नहीं वो किसी काम का नहीं। जय जय श्री राम।
जय जय श्री राम।
हिंदुस्तान में रहना है तो राम का नाम कहना है, जय श्री राम के नारे लगाने पड़ेंगे, लगेंगे।
कह रहे इन नारों से तो हिंसा भड़क जाती है।
नहीं वो इनकी, वो भैया मैं पहले बता चुका हूँ, वो उनकी मानसिकता है, उन, उसमें क्या कह सकते हैं हम। वो उनकी मानसिकता है, उनकी सोच है, अपनी पर्सनल सोच है। अब उनकी कोई जमात होती है, वो होती है, उस पे, उस पे हम थोड़ा ही कोई हमला करते हैं।
उनके तो घर में महिला बोल जाए,
बताओ, कभी किसी हिंदू ने कोई हमला किया? फिर वही दोबारा से बात आती है, वो चार बार कहते
क्या कह रहे थे अब
इनके तो घरों में इनकी खुद की महिला और बच्चे अगर बोल जाए इनके तो घरों में जब हिंसा भड़क जाती है, तो इनकी हिंसा की भड़कने की कौन सी ऐसी बात है भाई साहब।
मतलब किसी भी बात में हिंसा भड़क जाती है।
इनका काम ही हिंसा करना है, इनका तो काम ही है हिंसा करना।
कहते हैं Mewat के लोग तो शांति का पैगाम देते हैं।
जितना बढ़िया पैगाम उन्होंने दिया है ना, अगर वहाँ पे योगी जी मुख्यमंत्री होते तो उसका उससे भी ज़्यादा बढ़िया और लंबा चौड़ा उन्हें पैगाम दिया जाता है विद रिटर्न। रिटर्न गिफ्ट भी तो देना होता है ना एक, तो उन्हें रिटर्न गिफ्ट के तौर पे और भी अच्छा सा बढ़िया खूबसूरत पैगाम हम लोग उन्हें देते फिर अगर वहाँ पे योगी जी मुख्यमंत्री होते।
ये तो भाई इतने हैं हमारे पूर्वज महाराजा सूरजमल इनका गेट ले गए थे पाड़ के मुगलों का, इन पे वो तो लाया नहीं गायब लोग। ये ना कुछ भी, ये ना कुछ। अरे अरे का भी चला गया हम पीछे ना हटे, गेट नहीं पाड़ के लावे के वहां जल अभिषेक कर कर यात्रा बैठा कर आओगे भाई।
मतलब गेट, आपका किसका गेट पाड़ के लाओगे
हाँ गेट तो हम पाड़ के ले गए,
ना? कभी गेट पाड़ने के चक्कर में जा रहा है।
तो बन गया गेट रहेगा
पहले वो ही लिया उल्टा, पहले वो तो लिया उल्टा, फिर दूसरा जीप पाड़ गए। हमें तो नहीं पता है हम गेट पाड़ के ले जाके और इन पे लाया नहीं जा, हमें तो पता।
अच्छा, आपकी बात सुनकर तो रातों को नींद नहीं आएगी जो लोग कह रहे थे कि जाट अब हिंदू नहीं रहा।
अरे भाई मैं भी तो जाट ही हूँ और मैं जाट से पहले हिंदू हूँ। हैं वे कौन से जाट है? उस तो बत्ती जाट तो जल अभिषेक कर दे कावड़ यात्रा में, बता वे जाट नहीं अगवे जाट नहीं भाई, ऐसी कोई बात नहीं, अपना टाइम खराब था, सही भी होगा।
टाइम सही होगा।
हाँ।
जी जी,
ऐसा भी तो हो सके सफेद कुर्ते वाले जो जाट है पैसे लेकर बोल रहे हो, ऐसा भी तो हो सके।
जी। हम्म, मतलब राजनीति भी हो सकती है।
राजनीति तो है, जो नीचे कुर्ते पहन रहा, सफेद पजामी पहन रहा, वो राजनीति में निश्चित है, और जो राजनीति में निश्चित है अपनी जेब भर के वो कुछ भी कह सके।
हाँ। हाँ।
ये ये कहावत बहुत पहले से चलती आ रही, जिसकी जेब भर गई उस पर कुछ भी कह लो, माइक पकड़ के बैठ दे कह देगा दो बोल, और वो दो बोल मीडिया पे वही छावेंगे जो नहीं छाने चाहते। हिंदुस्तान हिंदू राष्ट्र तो बनेगा, विश्व गुरु था और विश्व गुरु तभी बन सकता है जब हिंदू एक होगा। जब तक हिंदू अलग अलग रहेगा ये विश्व गुरु भी नहीं बन सकता। गुरुकुल नष्ट करे कौन उन्होंने, क्यों करे? विश्व गुरु था, गुरुकुल थे सत्रह लाख भारत के अंदर, अब कितने हैं? कुल चार हजार। सत्रह लाख को नष्ट करने का यही कारण था, अपनी शिक्षा पद्धति यहाँ थोप दो और इनकी ख़त्म कर दो। अगर गुरुकुल रहे तो ये विश्व गुरु ही रहेगा, इसे कोई हटा नहीं सकता, पूरे दुनिया पर राज करेगा हिंदुस्तान। उसी वजह से यहाँ से गुरुकुल ख़त्म करे गए थे, क्योंकि गुरुकुल में हर चीज़ सिखाई जाती थी, शारीरिक विकास, मानसिक विकास, बौद्धिक विकास और ये नक्षत्र के जानकारी सब कुछ था उसमें। लेकिन ये पद्धति लाद दी अब ये सिर्फ पढ़ो और गुलाम रहो।